दोस्तों, अमिताब बच्चन ने क्यूं ले लिया था राजनिती से सन्यास? क्या हुआ था उनके साथ जिनके कारण उन्हें राजनिती छोड़नी पड़ी? क्या इसका कारण चुनाब में मिले 4000 किसिंग वोट थे? या फिर उनका भासन देने का स्टाइल? या फिर कुछ और? आईए आज के इस वीडियो में इसी रहसे से परदा उठाते हैं और चलते हैं 40 साल पहले की राजनितिक दुनिया में जब केली वीजन कुछ बड़े लोगों के घरों की सान हुआ करती थी हाँ यह कहानी है साल 1984 की लेकिन इस कहानी को समझने के लिए हमें थोरा और पीछे जाना पड़ेगा यहनी जब राजिब गांधी और अमिताब बच्चन की दोस्ती हुई थी वे इसे वह साल था 1946 और वह दिन था 11 अक्टूबर जब अमिताब बच्चन राजिब गांधी से पहली बार मिले थे तब वे सिर्फ चार साल के थे कोई राजिब गांधी उस समय दो साल के थे दोनों की पहली मुलाकात उत्तर परदेश के इलहाबाद यानि आज के प्रियाग राज में बिगभी के जन्म दिन की पार्टी पर हुई थी कहते हैं इस मुलाकात के बाद दोनों की दोस्ती गहर आ गई कहा जाता है राजनिती में होने के नाते तेजी बच्चन और इंद्रा गांधी का परिवार एक दूसरे के घर आते जाते रहते थे यहां तक की गर्मियों की छुट्टी में कई बार बच्चन परिवार भी राजिब गांधी के यहां जाया करते थे वैसे अमिताब बच्चन को इंद्रा गांधी अपना तीसरा बेटा मानती थी जो हो चली अब आते हैं साल 1984 पर जब अमिताब बच्चन फिल्मों में आये तो बंगलादेश पुर्वी पाकिस्तान था क्रिकेट में क्रांती सुरू होने वाले थी होकी अभी भी भारत का सबसे लोगप्रिय खेल था भारत राष्टी कॉंग्रेस में अभी तक विवाजन नहीं हुआ था राजधानी एक्सप्रेस को चलते चलते अभी एक साल भी नहीं बीता था और इंसान ने अभी अभी चांद पर कदम रखा था साल 1977 में अगर उत्तर परदेश में कॉंग्रेस का सफाया हुआ था तो कॉंग्रेस ने 1984 में अमिता बच्चन को चुनाब में खरा कर उसका बदला लिया था जब इंद्रा गांधी की हत्या के बाद उपजीश साहनुभूती लहर ने विपक्च के कई बरे दिगजों को चुनाबी अखारे में जमीन सुंगा दी थी ग्वालियर में अकल बिहारी वाजपेई और माधव राव सिंधिया जैसा ही एक और दिल्चस्प चुनाबी मुकाबला उत्तर परदेश के इलहवाद में माटी के लाल हेमवती नंदन बहुगुना और छोड़ा गंगा किनारे वाला यानि अमिता बच्चन के बीच भी हु लेकिन उनके सिक्षा दिक्षा इलहवाद में हुई थी बहुगुना की पत्नी कमला बहुगुना भी इलहवाद की थी आनाकि बहुगुना लखनाओ और पौंगी गरवाल लोकसवा सीट से भी सांसद रह चुके थे लेकिन साल 1984 में वह इलहवाद से लोकदल के उमिदवार पूरा विपक्ष उनके पीछे एक जूट था ऐसे में उनके मुकाबले जब अमिताब बच्चन को कॉंग्रेस ने उतारा तो यह चुनाव बहुत दिल्चस्प हो गया अमिताब तब सुपरिस्टार बन चुके थे उनकी कई फिल्में हिट हो चुकी थी और उन दिनों बहुगुना को इस चुनाव में इलहाबाद की जमिनी ताकत, पहारी, कायस्त और मुस्लिम मदताओं के मजबूत धुरुविकरन और नीजी लोकप्रेता पर पूरा भरोजा था उत्तर परदेश के मुख्य मंत्री और केंद्री मंत्री रहते हुए उन्होंने न जाने कितने ही लोगों की मदत की थी उन्हें चुनाद जीतने और प्रती द्वंदी को हराने के सारे दाओं पेच मालूम थे अमिताब बच्चन सियासत के खेल में बिल्कुल नौ सिखिये थे इसलिए बहोगोना को अपनी जीत की पूरी उम्मीद थी उधर अमिताब बच्चन को अपनी सितारा छबी युवाओं में लोग प्रियता कॉंग्रेस के परती सहनोगूती लहर और सबसे ज्यादा अपने इलहावादी होने की ताकत का भरोसा था छोरा गंगा किनारे वाला की अपनी इलहावादी छबी भुनाने के लिए अमिताब ने सारे फिल्मी हतकंडे अपनाने सुरू कर दिये वो इलहावाद की सरकों और गलियों में जिधर भी निकलते रास्ते जाम हो जाया करते थे लरके उनके पीछे दोडते थे और लरकियां अमिताब बच्चन की जलक पाने के लिए छज्जों और छटों पर तूच परती थी अमिताब बच्चन धीरे धीरे पुरे लाहवाद में चा गए और बहुगुना को लगने लगा कि उनकी सियासी जमीन खिसक रही है सिल्वर इस्क्रिन पर घेरो हिक डायलोग देने वाले महानायक अमिताब बच्चन ने अपनी सियासी पारिक के दोरान जनसभाओं में भी कई डायलोग दिये जो आज भी लोगों के जेहन में जिन्दा है जनसभाओं में उनके अंदाज ने लोगों खास तोर से युवाओं को खासा परभावित किया एक जनसभाओं के दोरान अमिताब ने खुद पर किपनी करते हुए कहा मैं एक सुन्नी हूँ और इस सुन्नी को आपकी संख्यां दस गुना करेगी उनका यह राजनितिक डैलोग सियासी स्क्रिन पर नके बल काफी चर्चा में रहा बलकि उनके चुनाव में सच भी साबित हुआ वही एक सभा में अमिताब बचन ने मंच पर फिल्मी स्टाइल में घुटनों के बल बैट कर हाथ जोडते हुए राजिब गांधी से यमना नदी पर फुल बनवाने का आग्रा किया था और वे बोले थे साहाब एको फुल्वा बनवाई दा बरी दिक्कत हो तबा राजिब गांधी ने यमना पर फुल बनवाने का वादा किया था वहीं एक सभा में अमिताब बचन बोले थे मुझे वोट दें क्योंकि मेरा खाता साफ है कोई रेज एंक्री नहीं है उनका यह राजनेतिक डायलोग विरोधियों को चुब गया था विरोधियों ने अमिताब को नाचने गाने वाला कहकर वोट ना देने की अपील की थी इसके परति उत्तर में अमिताब ने एक सभा में कहा था मेरे खिलाप ऐसा बोलने वाले मेरे आदर्णी है बुजुर्ग है और हमारी संस्कृति में बरों के विरुद्ध बोलना ठिक नहीं है उनका इसारा हेमवति नंदन बहुगुना की ओर था वही परचार के दुरान एक दफा हेमवति नंदन बहुगुना और अमिताब बच्चन का काफिला टकरा गया कार रुकवा कर दोनों अपनी गारियों से बाहर उतरे अमिताब बच्चन ने बहुगुना जी को प्रणाम किया और कहा मुझे आसिरवाद दीजिये बहुगुना जी ने हाथ उठाया और बोले जिस छेत्र में हैं उसमें तरक्की करे अमिताब ने कहा नहीं मैं आपका आसिरवाद चुनाब जीतने के लिए चाहता हूँ बहुगुना जी ने मुस्कुरा कर कहा मैंने कहा ना आप अपने छेत्र में सफलता हासिल करे अमिताब बच्चन मुस्कुरा कर बोले मैं इस समय राजनिती के छेत्र में हूँ और समझता हूँ आपने मुझे इसी छेतर में सफलता के लिए आसिरवात दिया है यह कहकर अमिताब बच्चन वहां से निकल पड़े मुई चुनाब के दुरान एक समाचार एजनसी के कारियाले में चोरी हो गई थी मामला समाचार एजनसी का था इसलिए सूचना मिलते ही पुलीस के आलाप सर वहां पहुँच गए लोगों ने जब पुलीस का दस्ता देखा तो यह समझ बैठे कि जरूर यहां पर अमिताब बच्चन आये होंगे देखते ही देखते वहां भीर इकटा होने लगी एजनसी के परिसान करमचारियों ने भीर से बार बार आग्रा किया कि यहां चोरी की जाज हो रही है आप लोग यहां से चले जाएं लेकिन भीर में एक ही आवाज गुंज रही थी अमिताब बाहराओ उहीं इलहाबाद से अमिताब बचन को जीत दिलाने के लिए उनकी पत्नी वव अभिनत्री जया बचन ने भी खुद को इलहाबाद की बहुप बताते हुए मुदिखाई में पती के लिए वोट मांगा था 1984 के लोकसभा चुनाप के दुरान इलहाबाद में जब अमिताब बचन नमांकन कराने पहुँचे तो ना केबल कलेक्टरेक परिसर बलकी कचारी परिसर के साथ ही आसपास के मारगों पर खसाखस भीर जुटी थी सभी उनकी एक जलक पाने को बेकरार थे सबसे अधिक नौजवानों में उत्सहा था करीब वस्था के बाद भी सभी अमिताब को देखने और हाथ मिलाने को आतूर थे जब इस्तिती नहीं सम्बली तो उनकी बचन को कलेक्टरेक से दूसरे वाहान में बठा कर किसी तरह से ले जाया गया लोक सभा चुना परसार के दूराना अमिताब बच्चन का रोजसो सहर के जान से इन गंज में था वहाँ पहले से मवजूद कुछ लर्कियों ने काफिले के आने के पहले अपना दुपट्टा सरक पर अमिताब के स्वागत में बिच्छा दिया था जब उनका रोजसो वहाँ पहुचा तो उन्होंने सरक पर दुपट्टा देखा तो वहाँ से उत्रे और उसे वहाँ से हटवा दिया यानि उसके उपर से वहाँ नहीं गुजरा उनकी कोई चुनाबी सबा हो या फिर रोजसो खजाठस भीर जुटती थी जितनी भीर सरकों पर होती उससे अधिक सरकों से सके मकानों की छटों और दरवाजों पर होती एक समय यह मुकाबला हेमुवती नंदन बहुगना के तरफ था लेकिन धीरे धीरे काटे का मुकाबला अमिताब बच्चन की तरफ जुखता गया और मतदान के बाद जब नतीजे आये तो इलहाबाद में सियासत के दिगज हेमुवती नंदन बहुगना राजनेती में नौ सिखिये फिल्मी सितारे अमिताब बच्चन से एक लाख सतासी हजार साथ सो पंचानवे वोटों से चुनाव हार गए इस चुनाब में अमिताब बच्चन जीत तो गए लेकिन मतगना के दौरान अमिताब बच्चन के चार हजार वोट रद्ध हो गए यह वजह बरी दिल्चस्प थी इन वोटों पर लिपिश्टिक से किस मार्क बने हुए थे दर असल यह अमिताब की फैंस महिलाएं लर्कियों के वोट थे जिन्होंने मतपत्र पर मुहर के बजाए किस मार्क लगा कर पोट डाला था एक सक्स के परती लगाव का ऐसा उधरन आज तक कोई दूसरा नहीं आया अमिताब ने यह चुनाव भारी मतों के साथ जीत ली थी लेकिन इसके बाद ही राजनिती से उनका मोह भंग शुरू हुआ इस चुनाब के बाद हेमोती नंदन बहुगुना ने राजनिती से सन्यास ले लिया जेकिनी एतिहासिक जीत अमिताब बच्चन को भी रास नहीं आई जल्द ही उनका नाम विबादों में घिर गया वजह बना बोफोर्स घोटाला साल 1987 में राजीब गांधी के साथ बोफोर्स घोटाले में अमिताब बच्चन का भी नाम घसीटा जाने लगा स्वीडन के अखवारों ने इस कथित गोटाले में अमिताब बच्चन को भी सामिल बताया हालाकी बाद में ये आरोप गलत साबित हुए वहीं राजीब गांधी के राजनितिक सचीव खोतेदार ने उस दिन का भी औरा भी दिया जिस दिन अमिताब बच्चन ने इस्तिफा दिया था उनके मुताबिक अमिताब बच्चन परधान मंत्री से मिलने उनके दफ्तर पहुँचे दोनों के बीच बात चित हुई राजीब गांधी ने दोपर करीब 2.45 बजे फोतेदार को बुलाया इसके बाद राजीब गांधी ने अमिताब बच्चन से कहा कि फोतेदार चाहते हैं कि आप इस्तिफा दे दें यह फोतेदार के लिए चौकाने वाला था इस पर अमिताब बच्चन ने कहा मैं इस्तिफा देने के लिए तैयार हूँ मुझे पेपर दीजिए और क्या लिखना होगा मुझे इस पेपर पर पोतेदार ने लोकसभासदस्य के लेटर हेट वाला नोटपेड मंगाया और कहा आप अपने हाथ से इस पीकर को लिखें कि आप लोकसभासे इस्तिफा दे रहे हैं जबाब में अमिताब बच्चन ने कहा बस इतना ही वालोट इस पीकर के पास गया और इस्तिफा स्विकार हो गया दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सेयर और सब्सक्राइब करते हुए कमेंट बॉक्स में अपना विचार भी लिखेंगे बेहद आभार हमसे जुरने के लिए करते हुए